हेलो गाइस, जान लेते हैं कि Gum hai में आगे क्या होने वाला है। सभी जो है वो मैच जीत चुकी है, बहुत खुश होती है। ईशान जो है उसको देख के बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है। अब सभी है जो वो कमेटी से पूछते हैं कि मेरा एडमिशन जो है हो जाएगा, तो वो मना कर देते हैं कि पहले अपना ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट लेके आओ तभी होगा। शांतनु बहुत परेशान हो जाता है और बोलता है कि नहीं, आपने ये गलत किया, ऐसा कोई रूल नहीं है। पर ईशांत जो है उसको बोलता है कि नहीं, अगर कमेटी ने ऐसा बोला है तो ऐसे ही होगा। सभी बोलती है कि कोई बात नहीं, मुझे पता था आप मुझे परेशान करने के लिए और मुझे एडमिशन ना मिले इसलिए ऐसा कुछ बोल रहे हो। तो इतना कह के वो वहाँ से चली जाती है। ईशा मैम को बताती है कि ये सब हो गया है। ईशा मैम भी परेशान हो जाती है। उधर यशवंत जो बोलता है कि मैं उस लड़की को एडमिशन देना ही नहीं चाहता था, इसीलिए मैंने ऐसे किया। विनायक जो है वो सभी के ससुराल वालों को लेकर प्रिंसिपल मैडम के पास जाता है कि उसको ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट जो है सभी को नहीं मिलना चाहिए। उधर ईशा मैम भी आ जाती है कि मुझे सभी का एडमिशन जो है ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट चाहिए, पर ईशा प्रिंसिपल मैम जो है मना कर देती है। पर ईशा मैम जो है वो कंप्लेंट की बात करके वहाँ से चली जाती है। उधर जब ईशान घर पहुँचता है तो वो देखता है कि सरप्राइज़ जो है रिवा ने उसके लिए एक मंथ का रखा था, वो घर आ चुका है और देख के वो बहुत परेशान होता है। चीज़ों की तोड़-फोड़ जो है वो करनी शुरू कर देता है और बहुत गुस्सा होता है, बहुत परेशान हो जाता है। उधर हरिणी जब उससे पूछती है कि क्या हुआ, तो सारी बात जो सभी उसको बताती है। इतने में उसका पति जो है उसे बोलता है कि अपने काकू से वो पैसे मंगवा ले खर्चे के। जो सभी का नाम है वो तो एडमिशन लेटर पे आ गया है, अब उसके पास पैसे नहीं है, वो परेशान हो जाती है। तो इतने में क्या होता है कि ईशा मैम जो है वो पैसे लेके आ जाती है, बोलती है कि तू अपनी पढ़ाई पे ध्यान दे, पैसों की चिंता मत कर। उसका हाथ जो है ईशा मैम सभी का हाथ पकड़ लेती है, जो कि ईशान है देख लेता है और बोलता है कि इस औरत ने मेरा कभी साथ नहीं दिया, और गुस्से में उस सभी का लेटर जो है वो फाड़ देता है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब our channel.